तो दोस्तों क्रिप्टो इंडस्ट्री में हर दिन कोई ना कोई नया प्रोजेक्ट हमारे सामने आता है और उसी लिस्ट में आज एक ऐसा प्रोजेक्ट सामने आ रहा है जिसका नाम है core dao. और core dao मतलब प्रोजेक्ट तो खास है ही है, उसके साथ एक उनका एक सिस्टम जुड़ा हुआ है जो उनके डेवलपर उन्होंने एक ऐसी ऐप बनाई है जिसके थ्रू हर कोई यूज़र उस टोकन, उस कॉइन की माइनिंग कर सकता है। यानी अगर वो कॉइन अपने फ़ोन में आप चाहें तो माइन कर सकते हैं रेगुलरली, डेली, और उससे आप हर घंटे कुछ ना कुछ इनकम कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी क्लिकबेट वीडियो नहीं है, ये बिल्कुल भी कोई रॉकेट साइंस या कोई भी ऐसा चीज़ हम इस वीडियो में नहीं बताने वाले जो कि आप कर ना पाए या जिसके लिए आपको कुछ पैसा देना पड़े। बिल्कुल नॉर्मल चीज़ें हैं। सबसे पहले हम उस टोकन, उस कॉइन के बारे में बताएंगे, उसी बीच में ये भी बताएंगे कि आप अपने फ़ोन से कैसे एंड्रॉयड अगर आप यूज़ करते हैं कैसे उस कॉइन को माइन कर सकते हैं। तो दोस्तों समय समय के बाद जैसे जैसे नए नए प्रोजेक्ट आते हैं वो अपने अपने समय में आकर नया नया एक एक झंडा गाड़ देते हैं, मतलब एक नया लैंडमार्क बना देते हैं। core dao भी उन्हीं में से एक है। core dao प्रोजेक्ट एक टोकन ना होकर एक कॉइन है, यानी इसकी खुद की एक ब्लॉकचेन है। और इस प्रोजेक्ट में खास बात यह है कि रिसेंटली लॉन्च हुआ है, चौदह जनवरी 2023 को इनका पब्लिक सेल के लिए अवेलेबल हुआ। उससे पहले इनकी टीम इस पर काम कर रही थी। अगर हम बात करें इस प्रोजेक्ट की पॉपुलैरिटी के बारे में तो यहाँ पर अगर आप इसकी वेबसाइट पर देखेंगे 15 मिलियन ट्रांजैक्शन आज की तारीख में इन्होंने कंप्लीट कर लिया है। 2.6 मिलियन एड्रेस पर ये आज की तारीख में अवेलेबल है। मिलियन एड्रेस मतलब ये एक बहुत बड़ी बात है। सिर्फ ये दो महीने पुराना प्रोजेक्ट है, उस चीज़ को देखते हुए 1.7 मिलियन Twitter पर इनके फॉलोअर हैं, टू थर्टी के डिस्कॉर्ड पर फॉलोअर हैं। ये एक बहुत बड़े माइलस्टोन है, मतलब एक प्रोजेक्ट के लिए इतने बड़े बड़े फॉलोअर होना एक बड़ी बात है। क्यों ऐसा हुआ, ऐसा क्या इसमें खास था, ऐसा क्या इन्होंने डेवलप कर दिया जिसकी वजह से लोग इनके पीछे एकदम, क्यों इसके पीछे लोग दीवाने हो गए। दरअसल इन्होंने अपना जो एक कम्युनिटी, जो इनके जो डेवलपर है, उन्होंने एक ऐसी ऐप डेवलप करी है जिसके थ्रू ये लोगों को एयर ड्रॉप दे रहे हैं और उसी एयर ड्रॉप में ये सारा सारा राज छुपा हुआ है और वो हम लोग आगे बात करते हैं। सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि प्रोजेक्ट में क्या दम है, क्या खास है। खास की बात किया जाए तो यहाँ पर वैसे बहुत कुछ खास नहीं मिल रहा, सिर्फ और सिर्फ इनके डेवलपर के अलावा, क्योंकि डेवलपर इनके जो हैं वो सतोशी प्लस इकोसिस्टम जो चलाते हैं वो इसके डेवलपर हैं और यही इसकी खास बात है। बाकी इसके अलावा क्योंकि ये प्रोजेक्ट डिसेंट्रलाइज ऑटोनोमस पर काम करता है तो यहाँ पर इनकी पूरी टीम, आ, मतलब अगर हम बात करें फाउंडर, सीईओ, ऐसा कुछ भी नाम नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ डिसेंट्रलाइज ऑर्गेनाइजेशन की तरीके से चलाई, यानी पूरी तरह डिसेंट्रलाइज चलाने के लिए इसको पुश किया जा रहा है। हालांकि अभी इसके सिर्फ डेवलपर सामने हैं जो कि सतोशी प्लस की टीम है। सतोशी प्लस की टीम कौन है? सतोशी प्लस की टीम कुछ यहाँ पर बिटकॉइन के जो डेवलपर हैं उनमें हैं वो हैं, और कुछ इथेरियम के डेवलपर। ये दोनों बिगेस्ट प्रोजेक्ट के जो टीम है वो मिलकर कहलाती है सतोशी प्लस टीम। तो ये इस प्रोजेक्ट को बिल्ड कर रहे हैं और इस प्रोजेक्ट, इस टीम की खासियत ये है कि वेब थ्री के जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना, कोई भी पब्लिक चेन को प्रमोट करना, कोई भी नए प्रोजेक्ट को बनाना, वो सारा इनका काम है। और इस पूरी टीम ने इस प्रोजेक्ट पर पूरी तरह फोकस कर दिया है। और इनकी सतोशी की जो एक ऐप है, उस ऐप में जो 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 प्रोजेक्ट उनके थ्रू बनते हैं, जो जो प्रोजेक्ट सतोशी प्लस की टीम बनाती है, उन सारे प्रोजेक्ट का एयर ड्रॉप सतोशी की ऐप से होता है। तो इसीलिए core dao को इतना सारा इनिशिएट मिला, यानी कि सतो ये जो core dao है इसको इतनी तेज़ी से जो मार्केटिंग मिली है वो मिली है सतोशी प्लस की जो टीम है उसकी वजह से, क्योंकि उनका ऐसा इकोसिस्टम ही है। उस ऐप में भी हम लोग जाएंगे तो एक एक चीज़ आपको समझाएंगे किस तरीके से इसमें क्या-क्या हुआ है, क्योंकि वहाँ पर हर चीज़ अनलॉक करना है तो आपको उनकी सोशल मीडिया पर कुछ ना कुछ एंगेजमेंट करना पड़ेगा और उससे आपको रिवॉर्ड भी मिलते हैं। तो लोगों का भी फ़ायदा, उनका भी फ़ायदा। ऐप के बाद दूसरी जो यूनिक बात इस प्रोजेक्ट की जो ब्लॉकचेन है उसमें है, ब्लॉकचेन की जो डेवलपर है उन लोगों ने जो इसको डेवलप करते समय जो एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है, मतलब जो एडवांस चीज़ें इसमें डाली हैं वो अब तक ना तो सोलाना में है, ना तो इथेरियम में है, ना तो ब्लॉक बिटकॉइन में। आप एक चार्ट से सारी चीज़ें समझेंगे, ऐसा इस टीम का मानना है। क्योंकि सतोशी प्लस के जो डेवलपर उनका कहना ये है क्योंकि बिटकॉइन पूरी तरह डिसेंट्रलाइज है, मतलब बिटकॉइन में चेंजेस पॉसिबल नहीं है। लेकिन इथेरियम की बात किया जाए, इथेरियम आज की तारीख में स्केलेबल, मतलब उसकी स्केलेबिलिटी आज नहीं है, लेकिन जब वो इथेरियम प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक पर शिफ्ट हो जाएगा तब उसकी स्केलेबिलिटी बढ़ जाएगी, लेकिन वो सेंट्रलाइज हो जाएगा, ऐसा उनका मानना है। तो उन्होंने कहा कि हमने बिटकॉइन से डिसेंट्रलाइज जो है वो पॉजिटिव चीज़ लिया है और इथेरियम से जो उसकी स्केलेबिलिटी है वो लिया है। इस दोनों, इन दोनों चीज़ को मिलाकर ये प्रोजेक्ट जो काम कर रहा है वो काम कर रहा है प्रूफ ऑफ वर्क पर भी और डी पी ओ एस यानी डेलीगेट प्रूफ ऑफ स्टेक पर। अब ये एक नया है जो कि प्रूफ ऑफ स्टेक से थोड़ा सा एडवांस वर्जन है, उसके बारे में फिर कभी हम लोग बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर अभी प्रोजेक्ट से स्टिक रहते हैं ताकि आपको प्रोजेक्ट के बारे में और अच्छे से समझ में आ जाए। core dao के बारे में काफ़ी सारा रिसर्च करने के बाद एक आर्टिकल मिला है जिसमें core dao का मिशन के बारे में लिखा हुआ है, क्या उनका फ्यूचर प्लान है। तो यहाँ पर फ्यूचर प्लान में थोड़ा सा अगर हम जूम करके समझें तो यहाँ पर लिखा हुआ है जो भी प्रोजेक्ट है आज की तारीख में जो चल रहे हैं, जिसमें बिटकॉइन, इथेरियम, इथेरियम का जो आज की तारीख में जो धीरे धीरे शिफ्ट हो रहा है वो, और जो शिफ्ट होके निकलेगा वो, और सोलाना, पॉलीगन, मैटिक, Binance के स्मार्ट चेन, इन सब में से जो core dao अपने आप को बहुत ज़्यादा स्केलेबल, डिसेंट्रलाइज और सिक्योर रखेगा। कैसे? क्योंकि बिटकॉइन आपका स्केलेबल नहीं है, मतलब उसकी जो ट्रांजैक्शन स्पीड है उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं किए जा सकते। इथेरियम में भी यही है।
इथेरियम 2.0 में चेंजेस हो रहे हैं, अच्छी बात है। सोलाना में भी स्पीड बहुत तेज़ है, अच्छी बात है। पॉलीगन में भी बहुत तेज़ है और Binance के स्मार्ट चेन में भी सबसे ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा तेज़ है। डिसेंट्रलाइज की बात किया जाए तो डिसेंट्रलाइज बिटकॉइन रियल में है, इथेरियम जो पुराना वाला वर्जन है रियल में है, लेकिन जो नया वाला है, जो नया इथेरियम है उसमें और सोलाना, पॉलीगन, स्मार्ट चेन, इन सब में क्या है, वैलिडेटर होते हैं, तो वहाँ पर डिसेंट्रलाइज थोड़ा सा एक एक कंसर्न बन जाता है। लेकिन core dao में क्योंकि ये पूरी तरीके डिसेंट्रलाइज ऑटोनोमस पर रहेगा तो वहाँ पर डिसेंट्रलाइज रहेगा। सिक्योर ये सारे के सारे नेटवर्क हैं। core dao के टोकनॉमिक्स के बारे में अगर बात किया जाए तो टोकनॉमिक्स यहाँ पर काफ़ी सिंपल है, क्योंकि ये जो डेवलपर हैं ये बिटकॉइन को फॉलो कर रहे हैं, इसीलिए इन्होंने टोकनॉमिक्स भी फॉलो किए। जहाँ बिटकॉइन के टोकनॉमिक्स इक्कीस मिलियन के हैं, यहाँ पर इन्होंने 2.1 बिलियन रखी है, यानी 2.1 बिलियन टोटल सप्लाई है मार्केट में इनकी, और 63 मिलियन अभी सर्कुलेट है, यानी प्रोजेक्ट बिल्कुल इनिशियल स्टेज में है। लॉन्च के समय इस प्रोजेक्ट ने 6.14 सेंट को छुआ था और आज की तारीख में 53% डाउन है। मतलब प्रोजेक्ट में अभी काफ़ी स्कोप है। और अगर एक्सचेंज लिस्टिंग की बात किया जाए तो टॉप एक्सचेंज पर लिस्टिंग है इस समय Binance को छोड़कर, मतलब Binance छोड़कर बाकी लगभग लगभग काफ़ी सारे अच्छे एक्सचेंजेस पर अवेलेबल है। अगर इस प्रोजेक्ट के डिस्ट्रीब्यूशन की बात किया जाए, किस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, तो यहाँ पर जो कंट्रीब्यूटर यानी जो डेवलपर हैं उनके लिए इन्होंने 15% का फंड रखा हुआ है। यूज़र्स के लिए, जो यूज़र्स इसको यूज़ करते हैं उनके लिए 25% का है। नोड माइनिंग जो इसकी माइनिंग में लगे जो वैलिडेटर है उनके लिए 39% का है। रिजर्व इन्होंने रखा है 10%, ट्रेजरी के लिए 9.5% और आधा परसेंट के आसपास री रीलेयर रिवॉर्ड्स के लिए रखा हुआ है। जिस आर्टिकल को पढ़कर हम बात कर रहे हैं वो भी बार बार मिस गाइड कर रहे हैं हम सबको, वो टोकन टोकन लिख रहे हैं, लेकिन ये कॉइन है, आप समझ जाइए। और क्योंकि हम लोग की ज़बान पर वो रटा होता है टोकन, इसलिए बार बार टोकन ज़बान से निकला, लेकिन है ये कॉइन। तो इस कॉइन का यूज़ केस क्या है? इस कॉइन का सबसे पहला यूज़ केस ये क्योंकि ये अपनी ब्लॉकचेन पर है, जब कभी भी इस ब्लॉकचेन पर ट्रांजैक्शन होंगे तो जो फीस जो कटेगी वो कटेगी इनके कॉइन में। जैसा कि ट्रोन हम कहीं भी ट्रांसफ़र करते हैं टीआरसी तो ट्रोन कटता है, उसी तरीके से यहाँ पर इनका कॉइन कटेगा। तो इसका एक मेजर यूज़ केस हुआ। दूसरा, यहाँ पर स्टेकिंग अवेलेबल है, आराम से आप डेक्स पर स्टेकिंग कर सकते हैं। ज़्यादा होल्डिंग है, ज़्यादा बड़े वैलिडेटर हैं तो आप इनके टोकन के जो नेटवर्क के जो गवर्नेंस यानी कि जो डिसीजन होते हैं उनमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये कुछ इसके यूज़ केस अभी फ़िलहाल है, आने वाले समय में हो सकता है कुछ और मेजर बड़े यूज़ केस निकल कर आए। ब्लॉक रिवॉर्ड के लिए यानी जो लोग इसकी माइनिंग कर रहे हैं, जो लोग इसको नेटवर्क को सिक्योर कर रहे हैं, वैलिडेटर हैं, उन सबको रिवॉर्ड जो मिलेगा वो 81 ईयर्स तक का देने का इन्होंने प्रॉमिस किया है, एक समय रखा है, उस सिस्टम के थ्रू ये देते रहेंगे। 81 इयर्स तक का कैसे इसकी माइनिंग होगी, वो कैसे, क्योंकि ये जो टोकन है वो डिफ्लेशनरी है, हर ब्लॉक पर ये हर साल घटता जाएगा। मतलब जिस तरह बिटकॉइन की हाल्विंग होती है इसी तरीके से इनकी हाल्विंग होगी हर साल, और इसमें 3.6 के परसेंटेज के हिसाब से हर साल ये घटता घटता जाएगा। तो ये टोकन डिफ्लेशनरी है, अगर ये अपने सारे जो इन्होंने अपने वाइट पेपर में लिख कर दिया उस हिसाब से काम करता रहा तो ये काफ़ी अच्छा काम कर सकता है। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको इसके एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट करना है, जो कि आज की तारीख में भी लाइव है, तो आपको कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको चाहिए एक एंड्रॉयड डिवाइस, जो कि हमारे पास सेकेंडरी फ़ोन है, आपके पास भी मेरे ख्याल से होना चाहिए। जिनके पास एंड्रॉयड है वो तो एंजॉय करें। और एक ऐप डाउनलोड करना है, वो ऐप कौन सी है उसका link हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, क्योंकि जब आप सर्च करेंगे तो कम से कम 10-12 ऐप आएंगे, तो उसमें से सही कौन सी है वो पता करने के लिए link से जाएंगे तो सही जगह पर पहुंच जाएंगे और हमारा रेफरल भी यूज़ हो जाएगा। खैर, तो यहाँ पर ये फ्री एयर ड्रॉप की ऐप है, इसको थोड़ा सा पहचानिए, इस तरीके की ऐप दिखेगी और इधर साइड स्क्रीन में भी लगा दिया, ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं मुझे। तो खैर, यहाँ पर अभी बिल्कुल ये जो ऐप है अभी जस्ट हमने शुरुआत किया है यूज़ करना, और यहाँ पर हर घंटे ये रिवॉर्ड देते हैं। हर घंटे जो प्रोजेक्ट इनके लिस्ट में है, यहाँ पर साइड में आप देख रहे हैं, जो प्रोजेक्ट इनके लिस्ट में है जिनका जिनका इन्होंने डेवलपमेंट किया है, वो सारे यहाँ पर ये डाल देते हैं एयर ड्रॉप के तौर पर। तो अगर आपको एयर ड्रॉप क्लेम करना है core dao का, तो उसके लिए जैसे ही आप लॉगिन करेंगे उसमें कुछ फॉर्मेलिटी करनी है, चेहरा इधर से उधर करना है, बहुत सारी चीज़ को बोलेगा कि मतलब वो चेक करेगा कि आप ह्यूमन हैं, वो सारी चीज़ करने के बाद फिर आप यहाँ पर एक्सेस ले सकते हैं। मतलब धीरे धीरे आपको एयर ड्रॉप मिलता रहेगा और वो सारे एयर ड्रॉप को आप अपने ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये है। अच्छा, अभी जैसा कि हम लोग बता रहे थे कि इनके सोशल मीडिया पर एंगेजमेंट कैसे ज़्यादा हुआ, अब यहाँ पर नीचे आप देख रहे हैं, नीचे लिखा हुआ है आपको 50 के की हैश बढ़ जाएगी, पचास हज़ार की हैश बढ़ जाएगी अगर आप इनको Twitter पे फॉलो कर लेते हैं। जैसे जैसे आप यहाँ पर आगे बढ़ते जाएंगे आपको और हैश देते रहेंगे ये। अभी हमको यहाँ पर हंड्रेड के की हैश दिया हुआ है और हमको हैश बढ़ानी है, तो उसके लिए हमको कुछ नहीं, इनके सोशल मीडिया पर फॉलो करते जाना है, जो जो ये टास्क थे उनको करते जाना है, हम हमारी हैश बढ़ जाएगी। उस हैश से होगा क्या कि जो भी इनके माइनिंग में लगे हुए रिवॉर्ड हैं वो सारे होते जाएंगे। अब ये सतोशी ऐप इस core dao से पहले बिटकॉइन को रिवॉर्ड में देती थी, उसके बाद फिर इन्होंने अपनी ऐप अपडेट किया, अभी core dao के साथ इन्होंने कोलेब्रेशन करके अब core dao को ये एयर ड्रॉप में दे रहे हैं। तो ये बिल्कुल सिंपल ऐप है, जेन्युइन ऐप है, ये एयर ड्रॉप आपको देती रहती है और आगे भी आप रख सकते हैं। core dao के बाद भी बहुत सारे जो प्रोजेक्ट आएंगे इस सिस्टम के थ्रू उनकी आप एयर ड्रॉप इससे ले सकते हैं। तो दोस्तों ये है core dao प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू। उम्मीद करता हूँ core dao प्रोडक्ट प्रोजेक्ट के बारे में आपके आपको काफ़ी कुछ क्लैरिटी मिल गई होगी। और ये प्रोजेक्ट ऐसा है कि जिसमें थोड़ा लंबे समय के लिए अगर आप कुछ रखना चाहें तो रख सकते हैं, और जो फर्स्ट इंप्रेशन core dao का पड़ता है, जैसा कि कोई भी अगर प्रोडक्ट देखे तो एक मीम कॉइन का इंप्रेशन आता है, लेकिन जब इसके फंडामेंटल में हम लोग जाते हैं तो ये स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल टोकन कॉइन है और अभी बिल्कुल जस्ट शुरुआत हुई है और धीरे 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 जैसा कि इन्होंने सारे प्रॉमिस कर रखे हैं उनमें से आधे पर भी ये आ, काम करते गए तो अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। और क्योंकि सारी चीज़ें डिपेंड है मार्केट की सिचुएशन पर और बहुत सारे जो फ्यूचर में होने वाले इवेंट हैं उन पर, तो अपना वही पैसा core dao में लगाइए जो ऑलवेज आप खोने के लिए रेडी हो। भले ये प्रोजेक्ट में काफ़ी सारी हमने चीज़ें अच्छी बताई, लेकिन फिर भी आप अपनी सेफ्टी सिक्योरिटी अपने हाथ में रखिए और अपना भी सर्च रिसर्च खुद से करिए कि जितनी चीज़ें मैंने बताई क्या वो वेरीफाई करती हैं या नहीं। थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपके मन में अभी भी कोई प्रोजेक्ट चल रहा हो इसके बारे में और ज़्यादा आप डिटेल में चाहते हो और वो प्रोजेक्ट लोगों की भी इस तरीके से कम्युनिटी भी उसको चाहती होगी, यानी कि बहुत सारे उसके रिलेटेड कमेंट आएंगे, तो उस पर भी हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट इसी तरीके की वीडियोज़ में। थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए।